देवी और सज्जनों, आप सभी को मेरा प्रणाम। जय माता दी, जय श्री राम, जय बजरंगबली, राधे राधे, हर हर महादेव। आज की इस वीडियो में हम श्रवण करेंगे मंगलवार व्रत कथा और पूजन विधि। यदि आप सभी Shri Gopal Seva Samiti YouTube channel पर नए हैं तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन भी दबा दें, जिससे कि सनातन धर्म से जुड़ी हमारी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और आप उसे सुने। सनातन धर्म से बड़ा कोई धर्म नहीं होता और इससे अच्छा भी कोई धर्म नहीं होता। तो आइए श्रवण करते हैं मंगलवार पूजन विधि और व्रत कथा। भगवान शंकर के ग्यारहवें अवतार कहे जाने वाले हनुमान जी का व्रत और पूजन करने से होती है सारी कामना पूर्ण। पूजन सामग्री और पूजन विधि: सिंदूर, लाल चंदन, जनेऊ, चमेली का तेल, लाल कपड़ा या लंगोट, गंगा जल, घी, धूप, दीप, तुलसी पत्र, चंदन, फल आदि। अगर आपके पास कुछ भी न हो तो हनुमान जी को सिंदूर चढ़ाएं और चना और गुड़ का भोग लगाएं। अब जानते हैं पूजा विधि। हनुमान जी आसानी से प्रसन्न होने वाले देवता हैं। हनुमान जी की पूजा आप अपने घर पर भी कर सकते हैं और मंदिर जाकर भी कर सकते हैं। हनुमान जी की पूजा करने से हनुमान जी प्रसन्न होते हैं और अपने भक्तों के सभी संकटों से रक्षा करते हैं। हनुमान जी की पूजा मंगलवार को करना काफ़ी शुभ होता है। मंगलवार हनुमान जी का दिन माना गया है, इसलिए मंगलवार को हनुमान जी का पूजन करना काफ़ी शुभ फलदायक होता है। हनुमान जी की पूजा आप शनिवार के दिन भी कर सकते हैं। हनुमान जयंती, रामनवमी, नवरात्रि आदि में हनुमान जी की पूजा अवश्य करने की कोशिश करें। इन शुभ दिनों के दिनों में हनुमान जी की पूजा करने से हनुमान जी की कृपा अपने भक्तों पर बनी रहती है। मंगलवार के दिन हनुमान भक्त उपवास भी रखते हैं। सबसे पहले आप सूर्योदय से पहले उठें और उसके बाद आप स्नान आदि करके खुद को स्वच्छ और पवित्र कर लें और स्वच्छ कपड़े पहनें। अगर आप मंदिर जा रहे हैं पूजन के लिए तो बहुत ही अच्छा है। अगर आप घर पर ही पूजन कर रहे हैं तो हनुमान जी की प्रतिमा या तस्वीर को किसी लाल आसन पर स्थापित करें। हनुमान जी की प्रतिमा को स्थापित करने से पूर्व यह ध्यान रखें कि हनुमान जी की प्रतिमा का मुख दक्षिण की ओर हो और आप उत्तराभिमुख हो। इसके बाद गंगा जल से खुद और पूजा सामग्री को पवित्र करें। उसके बाद हनुमान जी की प्रतिमा पर गंगा जल चढ़ाएं, घी का दीपक जलाएं, धूप जलाएं, हनुमान जी को सिंदूर चढ़ाएं। हनुमान जी को सिंदूर अत्यधिक प्रिय है।
हनुमान जी को चमेली के तेल या फिर तिल के तेल में सिंदूर मिलाकर प्रतिमा पर लगाएं। लेप को लगाने के लिए नीचे पैर से शुरू करते हुए ऊपर की तरफ लगाएं। हनुमान जी को जल, लाल वस्त्र या लाल लंगोट चढ़ाएं। लाल या पीले फूल हनुमान जी को अर्पित करें। अगर आप लाल कनेर के फूल हनुमान जी को अर्पित करते हैं तो यह अधिक शुभ फलदायी होता है। हनुमान जी को तुलसी पत्र या तुलसी की माला चढ़ाएं। हनुमान जी को प्रसन्न करने के लिए हनुमान इस हनुमान मंत्र का जाप करें। ओम श्री हनुमते नमः। कौन से मंत्र का? ओम श्री हनुमते नमः। पूजन के बाद हनुमान चालीसा का पूरा पाठ करें और आपको हनुमान जी के अधिक प्रसन्न करना है तो आप पूजा संपन्न करने के बाद जय श्री राम और जय सीताराम का उच्चारण अवश्य करें। इसके बाद हनुमान जी की व्रत कथा भी सुनें और पढ़ें। सुख संपत्ति, यश और संतान प्राप्ति के लिए मंगलवार का व्रत रखना शुभ माना जाता है। हनुमान जी से जुड़ मंगलवार व्रत कथा का पाठ करके उस उपवास को पूरी श्रद्धा के साथ पूर्ण करें। अब जानते हैं मंगलवार व्रत कथा। प्राचीन समय की बात है, किसी नगर में एक ब्राह्मण दंपति रहते थे। उनके कोई संतान न होने के कारण वह बेहद दुखी थे। हर मंगलवार ब्राह्मण वन में हनुमान जी की पूजा करने के लिए जाता जाता था और वह पूजा करके बजरंगबली से एक पुत्र की कामना करता था। उसकी पत्नी भी पुत्र की प्राप्ति के लिए मंगलवार का व्रत करती थी। वह मंगलवार के दिन व्रत के अंत में हनुमान जी को भोग लगाकर ही भोजन करती थी। एक बार भक्त एक बार व्रत के दिन ब्राह्मणी ने भोजन नहीं बना पाया पाई और न ही हनुमान जी को भोग लगा सकी। तब उसने प्रण किया कि वह अगले मंगलवार को हनुमान जी को भोग लगाकर ही भोजन करेगी। वह भूखी प्यासी छह दिन तक पड़ी रही। मंगलवार के दिन वह बेहोश हो गई। हनुमान जी उसकी श्रद्धा और भक्ति देखकर प्रसन्न हुए। उन्होंने आशीर्वाद स्वरूप ब्राह्मणी को एक पुत्र दिया और कहा कि यह तुम्हारी बहुत सेवा करेगा। बालक को पाकर ब्राह्मणी बहुत खुश हुई। उसने बालक का नाम मंगल रखा। कुछ समय उपरांत जब ब्राह्मण घर आया तो बालक को देख पूछा कि वह कौन है। पत्नी बोली कि मंगलवार व्रत से प्रसन्न होकर हनुमान जी ने उसे यह बालक दिया है। यह सुनकर ब्राह्मणी को अपनी पत्नी ब्राह्मण को अपनी पत्नी पर की बात पर विश्वास नहीं हुआ। एक दिन मौका पाकर ब्राह्मण ने बालक को कुएं में गिरा दिया। घर पर लौटने पर ब्राह्मणी ने पूछा कि मंगल कहाँ है। तभी पीछे से मंगल मुस्कुराकर आ गया। उसे वापस देखकर ब्राह्मण चौंक गया। उसी रात को बजरंग बली ने ब्राह्मण को सपने में दर्शन दिए और बताया कि यह पुत्र उन्होंने ही उसे दिया है।
यह सच जानकर ब्राह्मण बहुत खुश हुआ, जिसके बाद से ब्राह्मण दंपति नियमित रूप से मंगल व्रत रखने मंगलवार व्रत रखने लगे। मंगलवार व्रत रखने वाले मनुष्य पर हर हनुमान जी की अपार कृपा होती है। जय श्री राम, जय सीताराम, जय बजरंगबली।